हेलो दोस्तों, आपके अपने यूट्यूब चैनल LAN study में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं gk Trick की नदी घाटी परियोजनाओं पर आधारित एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो लाया हूं जो आपके सब एग्जामों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगी। दोस्तों इतिहास, सामान्य ज्ञान व विज्ञान की नई नई वीडियो लाता रहता हूं। अपने यूट्यूब चैनल LAN study को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें जिससे मेरी नई नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों अपना पहला पार्ट है ये, इसको स्टार्ट करते हैं। तो अपना पहला राज्य कौन सा है? गुजरात। तो दोस्तों इसकी सिंपल सी ट्रिक है जो आपको एक बार याद करनी है। ट्रिक है, सरदार और काका रात में नर्मदा व ताप्ती खाई पर घूमने गए। तो क्या ट्रिक है दोस्तों? सरदार और काका रात में नर्मदा व ताप्ती खाई पर घूमने गए। तो दोस्तों इससे बनता है, रात से बनता है गुजरात, सरदार से बनता है सरदार सरोवर परियोजना, नर्मदा से बनता है नर्मदा नदी, काकरा से बनता है काकरापारा परियोजना, ताप्ती से बनता है ताप्ती नदी और खाई से बनता है उकाई। तो दोस्तों जो सरदार सरोवर परियोजना है ये अपनी नर्मदा नदी पर स्थित है और काकरापारा परियोजना और उकाई परियोजना ये दोनों ताप्ती नदी पर स्थित हैं। दोस्तों इनके बारे में थोड़ी आपको जानकारी दे दूं जो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हो सकती है। तो सरदार सरोवर भारत का दूसरा बड़ा बांध है। यह नर्मदा नदी पर बना 138 मीटर ऊंचा है। नर्मदा नदी पर बनने वाले 30 बांधों में सरदार सरोवर और महेश्वर दो सबसे बड़ी बांध परियोजना है। इन परियोजनाओं का उद्देश्य गुजरात के सूखाग्रस्त इलाकों में पानी पहुंचाना और मध्य प्रदेश के लिए बिजली पैदा करना है। अपना अगला परियोजना है काकरापारा परियोजना। यह भारत की एक प्रमुख नदी घाटी परियोजना है। काकरापारा परियोजना भारत की नदी घाटी परियोजनाओं में से एक है। यह परियोजना ताप्ती नदी पर है स्थित है। गुजरात राज्य में सूरत से 80 किलोमीटर दूरी पर यह स्थित है। अपनी अगली परियोजना है उकाई परियोजना। उकाई परियोजना भारत की नदी घाटी परियोजनाओं में से एक है। इस परियोजना के अंतर्गत उकाई बांध ताप्ती नदी पर गुजरात राज्य के सूरत जिले में बनाया गया है। यह 300 मेगावाट की विद्युत इकाई लगाई गई है। यह परियोजना ताप्ती नदी पर स्थित है। अपना अगला राज्य है उड़ीसा। इसकी एक सिंपल सी ट्रिक है, दिशा को दिशा को महानदी में एक हीरा पाया। तो दिशा एक लड़की है, इसे महानदी में एक हीरा पाया। तो दोस्तों इस ट्रिक से बनता है, दिशा से बनता है उड़ीसा, महानदी से बनता है महानदी और हीरा से बनता है हीराकुंड बांध परियोजना। दोस्तों ये हीराकुंड बांध परियोजना है, यह महानदी पर स्थित है। दोस्तों आपको इनके बारे में थोड़ी जानकारी दूं। हीराकुंड बांध उड़ीसा में महानदी पर निर्मित एक बड़ा बांध है।
उन्नीस सौ सत्तावन में महानदी पर निर्मित यह बांध संसार के सबसे बड़े बांधों में से एक है। इसकी कुल लंबाई 25.8 किलोमीटर है। इसके दोनों तरफ दो अवलोकन मीनार हैं, गांधी मीनार व नेहरू मीनार। इसके अलावा जलाशय की तटरेखा छः सौ उनतालीस किलोमीटर लंबी है। हीराकुंड की झील एशिया की सबसे बड़ी मानव निर्मित झील है। इसका उद्देश्य बाढ़ नियंत्रण, विद्युत उत्पादन करना है। यह बांध विश्व का सबसे बड़ा बांध है। अपना अगला राज्य है झारखंड। इसकी सिंपल सी ट्रिक दोस्तों, दामोदर ने घाट पर स्वर्ण मृग को झाड़ी में जाता देखा। तो दामोदर एक लड़का है, इसने घाट पर स्वर्ण मृग को कहाँ जाते, झाड़ियों में जाते देखा। तो इससे बनता है, झाड़ी से बनता है झारखंड, घाट से बनता है तेनु घाट परियोजना, दामोदर से बनता है दामोदर परियोजना और स्वर्ण से बनता है स्वर्ण रेखा परियोजना। जो दोस्तों तेनु घाट परियोजना और दामोदर परियोजना दोनों दामोदर नदी पर स्थित हैं और स्वर्ण रेखा परियोजना स्वर्ण रेखा नदी पर स्थित है। अब थोड़ी जानकारी दो दोस्तों, दामोदर घाटी परियोजना, दामोदर घाटी परियोजना भारत की एक प्रमुख नदी घाटी परियोजना है। सात जुलाई 1948 को स्वतंत्र भारत की पहली बहुउद्देशीय परियोजना के रूप में दामोदर नदी घाटी परियोजना का अस्तित्व सामने आया। यह अमेरिका की टेनेसी घाटी परियोजना पर आधारित है। इस परियोजना का उद्देश्य दामोदर नदी पर बाढ़ नियंत्रण, सिंचाई, विद्युत उत्पादन, परिसरण व वितरण, पर्यावरण संरक्षण तथा वनीकरण, दामोदर घाटी के निवासियों का सामाजिक आर्थिक कल्याण एवं औद्योगिक और घरेलू उपयोग हेतु जल पूर्ति सुनिश्चित करना। अपना अगला राज्य है दोस्तों आंध्र प्रदेश। इसका एक सिंपल सा ट्रिक दोस्तों, तंग होकर अर्जुन को कृष्ण महाराज अंध के पास ले गए। तो दोस्तों इससे क्या बनता है, महाभारत से तंग होकर अर्जुन को कृष्ण महाराज अंध के पास ले गए। तो इससे बनता है, अंध से बनता है आंध्र प्रदेश, तंग से बनता है तुंगभद्रा परियोजना, अर्जुन से बनता है नागार्जुन सागर परियोजना और कृष्ण बनता है कृष्ण नदी। तो दोस्तों जो तुंगभद्रा परियोजना है ये तुंगभद्रा नदी पर है और नागार्जुन जो परियोजना है ये कृष्णा नदी पर स्थित है। तुंगभद्रा परियोजना, तुंगभद्रा परियोजना भारत की एक प्रमुख नदी घाटी परियोजना है। यह कर्नाटक और आंध्र प्रदेश की एक आंध्र प्रदेश का संयुक्त उपक्रम है। यह बांध तुंगभद्रा नदी पर मल्लमपुरम के निकट बनाया गया है।
नागार्जुन सागर परियोजना। नागार्जुन सागर परियोजना भारत की प्रमुख घाटी परियोजना है। आंध्र प्रदेश के गुंटूर और तेलंगाना के नलगोंडा जिले की सीमा पर नंदीकोड़ा गांव के पास नागार्जुन सागर बांध बनाया गया है। नागार्जुन सागर बांध का निर्माण 1955 से उन्नीस सौ सड़सठ के बीच हुआ था। इस बांध को बनाने की परिकल्पना 1903 में ब्रिटिश राज्य के समय की गई थी। अपना अगला राज्य है कर्नाटक। और इसकी सिंपल सी ट्रिक दोस्तों, कावेरी ने समुद्र पर कृष्ण बनकर माटी खाने का नाटक किया। तो दोस्तों कावेरी नाम की लड़की है जिसने समुद्र पर कृष्ण बनकर माटी खाने का नाटक किया। तो दोस्तों नाटक से बनता है कर्नाटक, कावेरी से बनता है कावेरी नदी, समुद्र से बनता है शिवा समुद्रम परियोजना और कृष्णा से बनता है कृष्णा नदी और माटी से बनता है अलमाटी बांध। तो दोस्तों जो शिवा समुद्र परियोजना है ये आपका कावेरी नदी पर स्थित है और अलमाटी बांध कृष्णा नदी पर स्थित है। शिवा समुद्रम प्रपात, शिवा समुद्र प्रपात कावेरी नदी पर है जो अट्ठानवे मीटर की ऊंचाई से जल गिराता है। इसका उपयोग विद-, जल विद्युत उत्पादन के लिए होता है। इस पर स्था-, स्थापित जल विद्युत गृह एशिया का प्रथम जल विद्युत गृह है जिसकी स्थापना 1902 में हुई थी। अलमाटी बांध, अलमाटी बांध परियोजना उत्तर कर्नाटक में कृष्णा नदी पर स्थित है। ये परियोजना 2005 में बनकर तैयार हुई थी। दूसरा पॉइंट इसका बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों, लाल बहादुर शास्त्री बांध को अलमाटी बांध के रूप में भी जाना जाता है। बांध का लक्ष्य वार्षिक विद्युत उत्पादन 560 मेगावाट है। अपना अगला राज्य है राजस्थान और इसकी सिंपल ट्रिक दोस्तों क्या है, इंद्र ने सतलज ब्यास के मैदान पर राज्य किया। तो इंद्र कोई व्यक्ति है जिसने सतलज और ब्यास नदी के मैदान पर राज्य किया था। तो दोस्तों राज्य से बनता है राजस्थान, इंद्र से बनता है इंदिरा गांधी नहर परियोजना और सतलज ब्यास से बनता है सतलज ब्यास नदी। तो दोस्तों इंदिरा गांधी नहर परियोजना है ये कहाँ पर है, सतलज ब्यास नदी पर स्थित है। इंदिरा गांधी नहर, इंदिरा गांधी नहर को राजस्थान नहर के नाम से भी जाना जाता है। इसे राजस्थान की मरुगंगा भी कहा जाता है। यह परियोजना सतलज ब्यास नदी पर स्थित है। इंदिरा गांधी नहर भारत की महत्वपूर्ण सिंचाई परियोजना है। यह भारत ही नहीं अपितु विश्व की सबसे लंबी नहर है जिसने राजस्थान में हरित क्रांति ला दी है।
अपना अगला राज्य है उत्तर प्रदेश। इसकी एक सिंपल सी ट्रिक दोस्तों, रिहंद एक उत्तम राजा था। तो रिहंद एक था जो, वो कौन था? उत्तम राजा था। तो उत्तम से बना उत्तर प्रदेश और रिहंद से बना रिहंद परियोजना, जो किस पर स्थित है? रिहंद नदी पर। तो रिहंद परियोजना किस पर स्थित है दोस्तों? रिहंद नदी पर। रिहंद परियोजना, रिहंद परियोजना भारत की मुख्य नदी घाटी परियोजनाओं में से एक है। रिहंद बांध एक गुरुत्वीय बांध है जो उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जिले में पीपरी नामक स्थान पर रिहंद नाम रिहंद नदी पर बनाया गया है। यह जलाशय 30 किलोमीटर लंबा व 15 किलोमीटर चौड़ा है। इस योजना के अंतर्गत 30 लाख किलोवाट विद्युत उत्पन्न करने की क्षमता है। दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट करें, अपने यूट्यूब चैनल LAN STUDY को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करें और इसका दूसरा पार्ट देखना ना भूलें।